क्योंकि जितने गोबर भक्त टाइप के बाबा हैं वो सब हर दिन जहर फैलाते हैं। हमारा देश का नेता को देख लीजिए, जो सत्ता पे बैठे हैं वो लोग कितने गैर गुजरे हैं। आप लोग क्या उनके खिलाफ आप लोगों को कुछ भी नहीं दिखा? असल में इसीलिए मैं बोलता हूँ कि तुम लोग लकड़ झंडिस हो, तुम लोग कुकुरमुत्त हो, तुम लोग मुसलमान का खून चूसने वाले हो। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, रूबिका लियाकत इस्लाम छोड़ना चाहती हैं, और उस वीडियो में बिल्कुल सबूत के साथ दिखाया था किस तरह से रूबिका लियाकत इस्लाम और मुसलमान के खिलाफ रहती हैं। और उस वीडियो को आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, बहुत ज़्यादा शेयर किया। लेकिन दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूँगा, कुछ दिनों से मेरा चैनल बिल्कुल ग्रो होने से रुक सा गया है। आप लोगों का सपोर्ट का बहुत ज़रूरत है, तो इसीलिए आप लोग मेहरबानी करके मेरे चैनल को आगे बढ़ाएं, सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता होगा, Maulana taukir Raza Khan को लेकर पूरे देश भर में गोदी मीडिया ये बहस चला रहा है, ये डिबेट चला रहा है कि Maulana taukir Raza Khan से पूरे देश को खतरा है, देश के चैन व अमन को खतरा है। तो दोस्तों, उस पर जाने से पहले गोबर भक्तों से मैं कुछ बोलना चाहूँगा। जिस तरह से आप लोग देखते होंगे, हर दिन कोई ना कोई गोबर भक्त, कोई ना कोई बाबा, कोई ना कोई ऐसे जितने गोबर भक्त टाइप के बाबा हैं निकल आते हैं मुसलमान के खिलाफ जहर फैलाने के लिए। मैं उन लोगों से पूछना चाहूँगा, अगर देश में खुदा न खास्ता कभी कुछ फसाद होता है, क्या सिर्फ मुसलमान के बच्चे मरेंगे? क्या हिंदू के बच्चे नहीं मरेंगे? क्या हिंदू के बूढ़े माँ बाप नहीं मरेंगे? या उनके कोई भी नहीं मरेंगे, सिर्फ मुसलमान के ही मरेंगे? तो गोबर भक्तों, ज़रा सोचो, समझो और जहर मत फैलाओ। तो खैर दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को बताया मैंने कि Maulana taukir Raza Khan ने जो बयान दिया है आप लोगों ने बिल्कुल सुन लिया होगा, और उस पर जितने कुकरमुत्त पत्रकार हैं, जितने लकड़ झंडिस हैं, लोग डिबेट चला रहे हैं कि Maulana taukir Raza Khan बिल्कुल गलत बयानबाजी कर दिया है। तो दोस्तों, मुझे आज तक ये बात समझ नहीं आया, कौन सा बयान उन लोगों को या कौन सा बात उन लोगों को देश के चैन व अमन के लिए सही लगता है और कौन सा बात, कौन सा स्पीच देश के चैन व अमन के लिए खतरा होता है, आज तक मुझे समझ नहीं आया। क्योंकि जितने गोबर भक्त टाइप के बाबा हैं वो सब हर दिन जहर फैलाते हैं। जैसे कि मैं आप लोगों को एक एक करके नाम बता देता हूँ। धीरेन्द्र शास्त्री हो गया, पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ हो गया, सुरेश चौहान के हो गया, नरसिंहानंद सरस्वती हो गया, वो परमहंस कौन है, वो जो है वो बाबा जो है ऐसे टीका फीका लगा के रहता है वो हो गया, राजू दास हो गया। ऐसे ना जाने कितने सारे लोग हैं जो कि हर दिन मुसलमान के खिलाफ जहर उगलते हैं। लेकिन आज तक गोदी मीडिया को ये नहीं दिखा कि ये लोग टी राजा सिंह हो गया। टी राजा सिंह कुछ दिन पहले पूरा सभा में गलत बयानबाजी की, मुसलमान के खिलाफ जहर उगला, लेकिन गोदी मीडिया को बिल्कुल भी ये सब नहीं दिखा। ये हमारा देश का नेता को देख लीजिए, जो सत्ता पे बैठे हैं वो लोग कितने गैर गुजरे हैं, आप लोग खुद सोच के देखिए। इतना सारा बयानबाजी लोग देते हैं, लेकिन उनके खिलाफ कभी नज़रबंदी नहीं रखा गया, उनके खिलाफ कभी कोई एफआईआर नहीं हुआ, कभी उनको अरेस्ट नहीं किया गया। लेकिन Maulana taukir Raza खान ने जो बयान दे दिया उसको लेकर बिल्कुल पुलिस वहाँ पे पहुँच गई और बिल्कुल उनको नज़रबंद करके रखा गया है। और वो अकेला नहीं, और तीन चार लोगों को ऐसे नज़रबंद कर कर पुलिस का पहरा देकर रखा गया है। तो मैं पूछना चाहता हूँ सरकार से, पूछना चाहता हूँ गोबर भक्तों से, क्योंकि गोबर भक्त के ही सरकार हैं, उन लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ, क्या आज तक टी राजा सिंह नहीं दिखा, उसका बयान नहीं दिखा, या फिर नरसिंहानंद सरस्वती का बयान नहीं दिखा, पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ का बयान नहीं दिखा? ऐसे ना जाने कितने सारे लोग हैं, उनका बयान सरकार को नहीं दिखा। आखिरकार Maulana taukir Raza खान ने बोला क्या? Maulana taukir Raza खान ने ये बयान दिया कि जिस तरह से हिंदू राष्ट्र की यहाँ वहाँ मांग हो रहा है, ठीक उसी तरह हो सकता है कल को मुसलमान भी मांगने लगे मुसलमान राष्ट्र, ईसाई मांगने लगे ईसाई राष्ट्र। इस तरह से अगर धर्मनिरपेक्ष देश में कोई अलग से देश मांगना चाहे, कोई अलग से राष्ट्र मांगना चाहे, ठीक उसी तरह मुसलमान भी हो सकता है कल को जाकर मुस्लिम राष्ट्र की मांग करे। तो उन्होंने क्या गलत बयान दिया? क्या आज तक जितने हिंदू राष्ट्र की मांग हो रहा था सरकार को नहीं दिखा? तो मुसलमानों से यही बोलना चाहूँगा, आप लोग सोचें, समझें और एकजुट हो। जैसे Maulana taukir Raza खान, असदुद्दीन ओवैसी सारे बोल रहे हैं, हालांकि Maulana taukir Raza खान और असदुद्दीन ओवैसी में नहीं जम रहा है, लेकिन मैं यही बोल रहा हूँ कि आप लोग जब तक सोते रहेंगे ठीक इसी तरह आप लोगों को उल्टा सीधा बोलकर नज़रबंदी किया जाएगा, आप लोगों को घेरा जाएगा। मैं पूछना चाहता हूँ मुसलमान कौम से, क्या Maulana taukir Raza खान के सपोर्ट में कोई निकला? अगर बागेश्वर बाबा के सपोर्ट में हज़ारों लोग निकल सकते हैं, आंडू पांडू बाबा के नाम पर, मनीष कश्यप के नाम पर हज़ारों हिंदू निकल सकते हैं, क्या Maulana taukir Raza खान के सपोर्ट में कोई मुसलमान निकला? कोई भी नहीं निकला। क्यों? अपने दिल से पूछे मुसलमान। कोई गलत बयान नहीं दिया Maulana taukir Raza ने, बिल्कुल सही बयान दिया है, बिल्कुल जो देश हित में बयान है वही बयान दिया है मौलाना तौकीर ने कि अगर हिंदू राष्ट्र की मांग तुम लोग करोगे तो मुसलमान के राष्ट्र को मुसलमान करेंगे, कोई और धर्म के लोग उस राष्ट्र की मांग करेंगे। धर्मनिरपेक्ष देश में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। सिर्फ यही बात taukir Raza खान ने बोला। और अपने गोदी पत्रकार से पूछना चाहता हूँ, तुम लोग आखिरकार किस पर डिबेट चलाओगे? सिर्फ मुसलमान के खिलाफ या इतने सारे जो हिंदू बयान दे रहे थे, हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे थे, क्या उनके खिलाफ आप लोगों को कुछ भी नहीं दिखा? असल में इसीलिए मैं बोलता हूँ कि तुम लोग लकड़ झंडिस हो, तुम लोग कुकुरमुत्त हो, तुम लोग मुसलमान का खून चूसने वाले हो, इसीलिए मुसलमान का खून तुम लोग पी कर ही रहोगे, इसलिए तुम लोग इस देश में जहर फैला रहे हो। खैर doston, आप लोग समझे, सोच विचार करें, हिंदू मुस्लिम में चैन और अमन बरकरार रखें। जय हिंद।